साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों यूपी ट्रिपल एस सी की भर्तियों के नोटिफिकेशन, जो नए नोटिफिकेशन आएंगे और कुछ जो पेंडिंग भर्तियां हैं उनके रिजल्ट की बात करेंगे। और साथियों मैं एक चीज़ बता दूं आपको, कुछ अभी ज्वाइनिंग नहीं हुई उनकी भी बात मैं करूंगा इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले साथियों, जैसे मैंने बताया था कि कंबाइंड टेक्निकल का जो रिजल्ट है बन के तैयार है, अब इनको कभी भी मीटिंग कर लें और ये रिजल्ट दे दें। और इसकी जो कट ऑफ है साथियों, जो कंबाइंड टेक्निकल की भर्ती है 2016 वाली, इसकी डीवी की कट ऑफ 60 एक नंबर ऊपर जा सकती है, ए आई का नंबर नीचे भी जा सकती है। तो 60 मान के चलिए, जिसके भी 60 नंबर हैं, मतलब इसमें कंबाइंड टेक्निकल में, तो वो डीवी करवाएगा 60 61 से और या 59 से भी, ठीक है। तो आपको डीवी कराने का मौका मिल रहा है इतने नंबर पे ही। और आपकी जो कंबाइंड टेक्निकल का रिजल्ट है कभी भी जारी किया जा सकता है, इसकी कोई डेट नहीं है। जब आपकी यूपी ट्रिपल एस सी आयोग की इच्छा होगी तब कर देगा। और यूपी ट्रिपल एस सी आयोग में जब भी मीटिंग हो जाएगी तब ये मान लेना दो रिजल्ट कम से कम निश्चित तौर पे आपके देखने को मिल जाएंगे। दूसरा साथियों, जैसा कि मैंने कहा था एएसओ, जो एएसओ भर्ती है उसकी सेकंड लिस्ट डीवी की जारी की जाएगी, इसीलिए ये जो भर्ती है तुम्हारी एएसओ की अब ये लेट हो गई, डिले हो गई, ठीक है साथियों। अदरवाइज इसका रिजल्ट सबसे पहले था, ठीक है। क्रम में अगर क्रम की बात करी जाए, देखो यूपी ट्रिपल एस सी में वैसे तो कोई क्रम होता ही नहीं है, सीधी बात यह है कि कोई भर्ती कभी भी हो, कहीं भी की कभी हो जाएगी, और नई भर्ती हो वो उसका रिजल्ट पहले आ जाएगा, ज्वाइनिंग पहले हो जाएगी। पुरानी भर्तियों की ज्वाइनिंग लटकी रहती है, अटकी रहती है, भटक जाती हैं भर्तियाँ वो, ठीक है। तो इस प्रकार से भी होता है। तो इसका कोई क्रम तो है नहीं, लेकिन ई ए एस ओ का क्रम उन्होंने बताया था कि ए एस ओ का रिजल्ट सबसे पहले देंगे, लेकिन उनकी, उन्होंने देखा होगा कि बच्चे कम मिल रहे हैं, इसलिए सेकंड डीवी लिस्ट जारी करने वाले हैं और सेकंड डीवी लिस्ट अगले हफ्ते आपको देखने को मिल जाएगी। अब कितने लोग आएंगे कितने नहीं आएंगे ये तो वक्त बताएगा, लेकिन सेकंड जो डीवी लिस्ट होगी आपकी अगले हफ्ते आ जाएगी। लेकिन मैंने फाइनल रिजल्ट की जो बात बताई थी आपको पहले भी बता दी और अब भी बता रहा हूँ मैं, इसका रिजल्ट अब डिले होगा, लेट हो जाएगा, कम से कम मार्च में जाएगा ये, ठीक है। प्रोसेस होती है, बहुत सारे डाटा फीडिंग वगैरह होता है, तो मार्च तक आपका चला जाएगा। अगर बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी पे ले लिया तो फरवरी अंत में हो जाएगा, लेकिन मार्च में ही जाएगा रिजल्ट ये, ठीक है। तो दो रिजल्टों के बारे में बात हो गई। अब देखो तीसरा रिजल्ट जो है आपका साथियों, वो है जूनियर असिस्टेंट का, जो बारह सौ बासठ पदों पर टाइपिंग होनी है आपकी, इसका रिजल्ट आएगा और इसमें कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगी, फाइनल भी ज़्यादा नहीं जाएगी इसकी, क्योंकि देखो यूपी ट्रिपल सी की जो पेपर का जो हार्डनेस आना शुरू हुई है पेपर में किसी में, तो शुरुआत इस पेपर से हुई है। जूनियर असिस्टेंट के पेपर से पेपर टफ बनने लगा है। जूनियर असिस्टेंट के बाद जितने भी पेपर हुए हैं यूपी ट्रिपल एस सी ने कराए हैं, सारे पेपर टफ आए हैं। कोई भी पेपर ले लो उठा के, इवन पैट का ही पेपर इसके बाद हुआ है, टफ आया है एकदम से, ठीक है। तो जूनियर असिस्टेंट की ज़्यादा नहीं जाएगी और जिसमें इक्कीस हज़ार लोगों ने लगभग परीक्षा दी थी उसमें से दस हज़ार लोगों का सिलेक्शन होगा टाइपिंग के लिए। टाइपिंग में बाहर हो जाते हैं, वो बात अलग है, टाइपिंग में बहुत सारे लोग बाहर होंगे। टाइपिंग में ये मान लो कि टाइपिंग में फिर बचते नहीं लोग और टाइपिंग करते नहीं, बहुत सारे लोग देने भी नहीं जाते हैं, ठीक है। तो टाइपिंग हिंदी और इंग्लिश की होती है, हिंदी की पच्चीस वर्ड पर मिनट होती है और इंग्लिश की तीस होती है। और हिंदी के लिए कृति देव हो या मंगल हो, दोनों पे सीख लेना, कोई समस्या नहीं है। दूसरा, जूनियर असिस्टेंट की जो पचपन सौ बारह हैं, इनकी शॉर्ट लिस्टिंग मार्च में हो सकती है साथियों, ठीक है, मार्च में हो जाएगी। और एक नई भर्ती जूनियर असिस्टेंट की पैट दो हज़ार तेईस से आएगी, जो मैंने पहले भी बता दिया है और मैं आगे भी बताऊंगा आपको। पैट दो हज़ार तेईस से एक और नई भर्ती आने वाली है तुम्हारी किसकी, जूनियर असिस्टेंट की। तो जूनियर असिस्टेंट यूपी में बहुत सारी पोस्ट खाली हैं, वैकेंट हैं, तो इसलिए आ रही हैं और अच्छी खासी पोस्ट होती है, ऐसी बात नहीं कि बेकार पोस्ट, अच्छी खासी पोस्ट है, ठीक है। तो आप चाहो तो इसकी तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हो। और जूनियर असिस्टेंट जो पचपन सौ बारह पोस्ट हैं, जितने लोगों ने फॉर्म भरा है सबको पेपर देने का मौका मिलेगा, ठीक है। सोचो ही मत कि क्या शॉर्ट लिस्टिंग आएगी क्या नहीं आएगी, ठीक है। और बहुत ज़्यादा मैक्सिमम हो गया तो दस नंबर पे, उससे ज़्यादा नहीं होगा, सबको मौका मिलने वाला है। दूसरा साथियों, जो वीडियो भर्ती है इसके रिजल्ट की बात बहुत तेज़ी से चल रही थी कि रिजल्ट आएगा, और मैंने ही बताया था पंद्रह तारीख तक, इस फरवरी तक इसका रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन इसमें कोर्ट केस हो गया। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आपकी वजह से कोर्ट केस हुआ, हमारी वजह से कैसे कोर्ट केस हो गया। मैं कभी भी किसी को कोर्ट केस के लिए प्रमोट नहीं करता और ना करूँगा, क्योंकि ई पी ट्रिपल एस सी की भर्तियों का हाल बेहाल है, लोग बर्बाद हो रहे हैं ई पी ट्रिपल एस सी की भर्तियों से। कोर्ट केस करना ये मान लेना जहर है, और जिस साथी ने भी कोर्ट केस किया है वो शायद इसको समझ समझता है नहीं समझता है, मेरे को नहीं मालूम। अगर आपने कोर्ट केस किया है, आप सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, तो आप इस कोर्ट केस को वापस ले लेना साथी। और मैं भी नंबर जुगाड़ कर रहा हूँ, उनसे बात करने की कोशिश करूँगा जिससे ये कोर्ट केस वापस हो जाए और रिजल्ट आपका जल्दी से जल्दी आए। ये बात बिल्कुल हकीकत है कि अगर किसी भर्ती में कोर्ट केस हो गया तो भर्ती बर्बादी की तरफ चली जाती है। यूपी ट्रिपल एस सी की आवाज़ नहीं होती, वो भर्ती सालों साल अटकी रहती है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और जब ही क्यों कोर्ट केस होता है कि जब लास्ट स्टेज आ जाती है, अगर आपको कुछ करना ही होता तो पहले कर दिया करो। मुख्य सेविका की भर्ती इतना अच्छा काम चल रहा था, उस पर रिजल्ट उसका फरवरी में फाइनल हो जाता, लेकिन वो भर्ती कोर्ट केस के चक्कर में अटक गई, ठीक है। तो आप भी समझो, वीडियो वाले दो हज़ार अठारह की भर्ती है आपकी, जिसने भी साथी ने कोर्ट केस किया है प्लीज़ उस कोर्ट केस को वापस ले लो, अदरवाइज़ आपका कुछ नहीं होगा, ठीक है। ये कोर्ट केस ऐसे ही चलता रहेगा और ये भर्ती अटक जाएगी पूरी तरह से, ठीक है। तो साथियों इस बात को भी ध्यान रखो, समझो इस बात को। मैं सीरियस कह के होके कह रहा हूँ, क्योंकि lekhpal में हमने देखा है दो दो साल हो गए उस कोर्ट केस में। अगर यूपी ट्रिपल एस सी की इच्छा नहीं होती तो कोर्ट केस कभी ख़त्म ही नहीं होता वो।
ठीक है, तो आप ये समझ, समझते हो और समझो भी इस बात को कि यही चलता है कोर्ट केस के मामले में। तो कोर्ट केस ऐसे ही चलता रहेगा। तो वीडियो वाले साथी, उन साथी का नंबर निकालो और जहाँ पर भी हो वो साथी, उनसे रिक्वेस्ट करो कि साथी इस कोर्ट केस को वापस लो, कोई फ़र्क नहीं, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है आपको, ये भर्ती अटक जाएगी बहुत बुरी तरह से। ठीक, इसलिए मैं कहता हूँ मैंने कोई कोर्ट केस का इनिशिएट नहीं किया है, ये बात समझ लेना आप साथी। दूसरा साथियों, मंडी इंस्पेक्टर की बात करें, मंडी इंस्पेक्टर का रिजल्ट आपका फरवरी लास्ट में या मार्च के फर्स्ट वीक में आ जाएगा। ये फाइनल रिजल्ट आना है इसका, इसमें कुछ है नहीं। ठीक है साथियों, तो इसका जो मंडी इंस्पेक्टर का रिजल्ट है वो फाइनल है और इसको आपको मार्च में देखने को मिल जाएगा। ठीक है, हो सकता है फरवरी में देखने को मिल जाए। फरवरी और मार्च में बहुत ज़्यादा रिजल्ट आएंगे। यूपी ट्रिपल एस सी को खुद मालूम है, बार बार मैं कह चुका हूँ कि यूपी ट्रिपल एस सी तुम्हारा मार्च के बाद जैसे ही आचार संहिता लगेगी ठप हो जाएगी एकदम से। इसलिए उसे मालूम है जितने रिजल्ट निकालने निकाल दो, जितने नोटिफिकेशन निकालने निकाल दो और जितने मतलब डीवी करानी करा लो, उसके बाद कुछ नहीं होगा, तीन चार महीने एकदम ठप रहेगा ये चीज़ बिल्कुल। अब देखो साथियों, जेई 2018 का जो फाइनल रिजल्ट है इस पर काम चल रहा है, ये भी आपको जल्दी खुशखबरी देखने को मिलेगी। लेकिन साथियों मार्च के लास्ट में या मार्च फरवरी के लास्ट में या मार्च के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में देखने को मिल पाएगा रिजल्ट इसका फाइनल, उससे पहले नहीं, क्योंकि इस पर काम चल रहा है, अच्छे खासा काम चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन साथियों एक बड़ी समस्या है कि जेई 2016 की अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुई है, उसके लिए भी आपको कदम उठाने पड़ेंगे। और ज्वाइनिंग के लिए रिजल्ट आ जाता है, ज्वाइनिंग तक नहीं होती, ये देख लो आलम ये है। और दूसरा ये सुनने में आ रहा है कि जेई के जैसे मैंने बताया था कि इसका नोटिफिकेशन आने वाला है, इसका नोटिफिकेशन अब, अब सेकंड जो आगे आने वाला वीक है उसमें नोटिफिकेशन आ जाएगा। लेकिन मेरे को पहले सुनवाई दी था, सुनाई आया था कि उन्होंने बताया था उसके अकॉर्डिंग कि उनको जो वैकेंसी है वो चौदह सौ के समथिंग है, लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि वैकेंसी बढ़ गई है, शायद दो हज़ार के समथिंग में वैकेंसी आए। अगर ये दो हज़ार के समथिंग में वैकेंसी आएंगी तो जेई की बहुत बड़ी वैकेंसी होने वाली है ये। ठीक है, पिछली बार देखो दो हज़ार सोलह में कितनी कम वैकेंसी थी, दो हज़ार अठारह वाले में वैकेंसी तो कुछ ज़्यादा थी लेकिन बाद में घट गई थी। लेकिन अगर अगर दो हज़ार वैकेंसी के समथिंग आ गई, उन्नीस सौ अठारह वैकेंसी आ गई, ये मान लेना बम्पर भर्ती है और ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करना इसकी आप। ठीक है, स्पेशल वैकेंसी होती है, बहुत सारे लोग मिलते नहीं हैं इसमें। ऐसा नहीं कि हर कोई व्यक्ति ग्रेजुएट है तो कर सकता है इसको, नहीं कर सकता, वही भर सकता है जिसने डिप्लोमा किया है। इंजीनियरिंग के वालों को लेते नहीं है। मैं इस बता देता हूँ पहले, जो पिछली बार दो हज़ार अठारह वाली भर्ती में भी जो बीटेक वाले छात्र थे उन्होंने पेपर दिया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होने दिया आयोग ने, उन्होंने कह दिया कि सिर्फ एलिजिबल है तो डिप्लोमा वाले हैं, तो उसके लिए पहले ही क्लेरिफाई कर देता है आयोग। ठीक है, तो सिर्फ डिप्लोमा वाले एलिजिबल हैं, बीटेक वाले नहीं हैं, ठीक है, डिग्री वाले नहीं हैं, तो ये भी बात समझो। तो साथियों ये सारी भर्तियों के मैंने रिजल्ट वगैरह के बारे में सब कुछ बता दिया कि कौन कौन से नोटिफिकेशन आएंगे। ए जी टी ए का भी नोटिफिकेशन आपका आएगा, ऐसी बात नहीं है कि ए जी टी ए का नहीं आएगा, वो भी आएगा। ठीक है साथियों, तो ये नोटिफिकेशन आने वाले हैं, रिजल्ट आने वाले हैं, तो आप ध्यान रखो। ठीक है साथियों, और रिजल्ट आपके बहुत जल्द फरवरी मार्च में आ जाएंगे, जितने भी आने हैं सारे के सारे ये पेंडिंग है। ठीक, वीडियो अच्छा लगता है तो साथियों लाइक शेयर कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर दबा दो, जिससे मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ठीक है सर, धन्यवाद।